अस्सलाम वालेकुम, welcome To Pakistan Stock Kinetic. जैसा कि आप दोस्त जानते हैं कि हम यहाँ इन्वेस्टमेंट और saving के हवाले से बात करते हैं। अभी जो है वो सिर्फ और सिर्फ Pakistan stock market में शेयर्स के हवाले से बात हो रही है। उसके उसमें हम डेली वीडियो अपलोड करते हैं, डेली रिव्यू करते हैं मार्केट का, वीकली रिव्यू करते हैं और इसके साथ जो जो अनाउंसमेंट्स हैं या जो कोई अपडेट आती है या कोई स्क्रिप्ट्स होते हैं उनके हवाले से भी बात की जाती है। लेकिन इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में हम इसमें मज़ीद चीज़ों का इजाफा करेंगे और जो इन्वेस्टमेंट और saving के दीगर एवेन्यूज़ हैं उन पर भी बात करेंगे। जो लोग नए आए हैं, जो हमारा चैनल पहली बार देख रहे हैं या जो अक्सर देखते रहते हैं और उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, वो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। माशाल्लाह आप लोगों के तावन से हमारी चौथी सेंचुरी जो है वो भी मुकम्मल हो गई है। तो मज़ीद सब्सक्राइब करें ताकि ये सिलसिला जो है ये चलता रहे और चैनल ग्रो करेगा तो फिर हम हमारा भी आपके साथ साथ जो है वो चलता रहेगा। तो आज मार्केट के, के हवाले से बात करने से पहले आ, जिन लोगों ने आ, हमारी ये वाली वीडियो देखी होगी, आ, ये तीन दिन पहले शायद जुमे वाले दिन मैंने ये अपलोड की थी, तो अगर उन्होंने नहीं भी देखी तो ये ज़रा ज़रूर देखिएगा। और दूसरी चीज़ ये है कि तमाम दोस्त जो कि कर रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं, क्वेश्चन पूछ रहे हैं, उन तमाम को जो लोग यूट्यूब पर पूछ रहे हैं उनको जो है वो बर वक्त अल्हम्दुलिल्लाह जवाब दिया जा रहा है। तो मेरी आप लोगों से ये गुजारिश होगी कि जिस वक्त आप सवाल पूछते हैं तो बराए मेहरबानी सवाल को पूरा लिखा करें। और दूसरी चीज़ ये है कि कोशिश किया करें कि एक सवाल के अंदर या एक कमेंट के अंदर किसी एक चीज़ के बारे में पूछें ताकि बाकी लोगों को भी हम जो है वो जवाब दे सकें। आ, कुछ दोस्त ऐसे हैं जो पूरा पूरा पोर्टफोलियो डिस्कस करना चाहते हैं। अगर ऐसा कोई मामला है तो आप लोग एक कमेंट कर दें, उसमें फिर यह है कि चलें आपके साथ व्हाट्सएप पर या किसी और हवाले से गुफ्तगू करके, ये मैं व्हाट्सएप ग्रुप की बात नहीं कर रहा, ये सिर्फ और सिर्फ उन दोस्तों के लिए है कि जो लोग अपना पोर्टफोलियो डिस्कस करना चाहते हैं वो यहाँ पर कमेंट करें, फिर उनके साथ टाइम बना के फिर हम इस चीज़ को डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन बराए मेहरबानी कमेंट में किसी एक आध चीज़ के बारे में पूछ लिया करें ताकि बाकी लोगों को भी वक्त दिया जा सके। आ, वीडियो के आखिर पर एक सवाल पूछा जाएगा आपसे और उसका जवाब आप ज़रूर दीजिएगा। ये छोटे मोटे क्वेश्चंस जो हैं ये मैं पूछने का सिलसिला शुरू कर रहा हूँ। वैसे भी आपने देखा होगा कि थोड़ा सा चेंज आया हमारी वीडियो के अंदर, तो इंशाल्लाह सवाल जवाब का सिलसिला थोड़ा सा शुरू करेंगे ताकि सीखने और सिखाने का जो अमल है ये आगे बढ़े। तो चलते हैं आज की कैंडल की तरफ।
तो मार्केट में आज 400 पॉइंट जो है वो माइनस में रहे, तो कोई बात नहीं, जब मार्केट ने 52 वीक का हाई लगाया है तो उसमें उसके बाद मार्केट का हक बनता है कि वो थोड़ी सी करेक्शन करे, जो कि मैं पिछले वीक से कहता आ रहा हूं आपसे कि मार्केट ने अगर ऊपर जाना है तो फिर इसको नीचे आना जरूरी है। अगर ये नीचे आकर ऊपर जाएगी तो वो एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम होगा, लेकिन अगर ठक ठक करके ऊपर जाएगी तो फिर ठक ठक करके नीचे भी आएगी। लेकिन आज मार्केट में वॉल्यूम बहुत अच्छा था, लेकिन कुछ शेयर्स ऐसे भी थे जिनके अंदर वॉल्यूम लगा कि जिनमें शायद <laughs> पहली बार वॉल्यूम लगा पूरे साल के अंदर। तो खैर, जिस तरह मैं कहता हूं कि जब आप वॉल्यूम देखें, इंडेक्स देखें, इसके साथ आप ये देखें कि प्लस और माइनस में कित, कितनी रही मार्केट, तो इसके साथ जो चीज़ इसको सपोर्ट करती है हमारे आर्गूमेंट को मजबूत करने के लिए, वो होता है कंपनीज का सर्किट ब्रेकर। इससे थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि अगर मार्केट में से पॉइंट निकले हैं तो वो किधर गए हैं और अगर ऐड हुए हैं तो वो किधर गए हैं। तो आज जो है वो भी एक अच्छी खासी लंबी लिस्ट है, पंद्रह कंपनियां ऐसी हैं जो कि अपर कैप हुई हैं और इसमें अच्छी कंपनीज जो अच्छे वॉल्यूम के साथ हुई हैं वो एक और दो, तीन और चार, क्योंकि सौ रुपए से ऊपर का शेयर है तो इसलिए मैं इसको कंसीडर करता हूं, और ये पांच। तो ये पांच कंपनीज ऐसी हैं, जिलेट जिलेट को 600 शेयर लगे हैं, ये तो अभी कैप लगेंगे इसको कोई पांच छह और, क्योंकि वो राइट का मामला है ना, तो इसलिए इसके ऊपर कोई इतना ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है कि ये कंपनी अपर कैप हो रही है, ये भी होगी। तो तकरीबन ये छह सात कंपनीज ऐसी हैं जिनको अच्छे वॉल्यूम के साथ जो है वो अपर कैप हुई हैं। तो दैट्स अ गुड साइन के मार्केट में से पॉइंट निकले भी हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कंपनीज जो है वो अपर कैप हुई हैं। लेकिन ये चंद मखसूस कंपनीज हैं। इसके अलावा अगर हम लोअर कैप की बात करें तो लोअर कैप में दो कंपनीज हैं जो कि लोअर कैप हुई हैं। इसमें से ये तो हज़ार के वॉल्यूम के साथ हुई है, इसको तो आप कंसीडर ना करें। और ये वाली कंपनी जो है सर्विस वाली जो है, ये इसने तो होना ही होना था, क्योंकि ये अब मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि जो ऊपर लेके गए थे वही इसको नीचे लेके आ रहे हैं, तो इससे ज्यादा मैं बात नहीं करूंगा, फिर दोस्त जो है वो माइंड कर जाते हैं, फिर वो प्राइवेट मैसेज भेजना शुरू कर देते हैं। तो आगे चलते हैं। एक और चीज मैं आपसे कहता हूं कि आप लोग हर रोज देखा करें, वो मार्केट का ओवरऑल सिचुएशन है।
अब देखें मार्केट के अंदर जो है वो 213 कंपनीज जो थी वो माइनस में थी और एक सौ उनतालीस जो थी वो मुस्बत में थी। तो ये भी कोई इतना बुरा साइन नहीं है कि मोर देन तकरीबन कोई सिक्सटी फोर्टी आप कह सकते हैं कि साठ परसेंट जो थी वो माइनस में थी और चालीस परसेंट जो थी वो मुस्बत के अंदर थी। तो इतने बुरे हालात अभी शुरू नहीं हुए, शुरू नहीं हुए, ये आप इन्वर्टेड कॉमर्स में मैं कह रहा हूं, आप इसको समझ जाएं। आगे चलते हैं तो आज की कैंडल देखते हैं जी। देखें जी, आज की जो कैंडल है वो थोड़ी सी डेंजरस है। डेंजरस इस हवाले से है कि यहां पर देखिए, जब ये वाली कैंडल बनी थी तो मैंने आपसे ये कहा था कि एक्सपर्ट हजरात, गुरु हजरात ये कहते हैं कि ऐसी कैंडल बनने के बाद मार्केट का रिवर्सल शुरू हो जाता है, लेकिन यहां पर रिवर्सल शुरू नहीं हुआ था। ठीक है, उसके बाद जब हम यहां आए तो मार्केट का यही पोजीशन थी, मैंने आपसे वही अल्फाज इस्तेमाल किए, लेकिन मार्केट फिर ऊपर चली गई। फिर जिस दिन ये बनी है उस दिन भी मैंने यही कहा था कि ये आने वाली नेक्स्ट कैंडल जो है ये इस चीज का फैसला करेगी कि आगे क्या होने वाला है। अब आज की जो कैंडल बनी है वो रेड है। अब देखिए, ये एक साइन है कि शायद मार्केट यहां से नीचे की तरफ रिवर्सल हो सकता है मार्केट का। अब ये मेरी बात जरा थोड़ा सा गौर से सुनिएगा कि मैं क्या कहता, कह, कहना चाह रहा हूं, क्योंकि बाज़ औक़ात फिर दोस्त अहबाब जो है वो कहते हैं जी आपने तो कुछ और कहा था। देखिए, मैंने यहां पर जो बात कही थी, मैंने वही बात यहां पर की, मैंने वही बात यहां पर भी की, लेकिन अब देखिए कि ये इसके बाद की जो बनने वाली कैंडल होती है वो डिसाइड करती है। अब इस कैंडल ने तो आज ये डिसाइड कर दिया है कि जी कि जी मार्केट का मुंह अब नीचे की तरफ है और इसकी जो पहली सपोर्ट जाके बनेगी वो ये वाली होगी। ये थोड़ा सा अब ये देखिए, अब ये जो एक इंडिकेशन आज हमें मिली है कि मार्केट जो है वो नीचे की तरफ जा सकती है, ठीक है। अब इसकी जो कंफर्मेशन होगी वो कल की कैंडल करेगी। देखिए, अगर तो कल एक कैंडल ऐसी बनती है कि जो इस कैंडल के या तो बराबर की बने या इससे थोड़ी सी बड़ी बने, लेकिन वो ग्रीन कैंडल हो। देखिए, मैं दोबारा फिर आपको इस चीज के बारे में आप इसको ऐसे रख लें, ठीक है। अब देखिए, अगर कल को एक कैंडल यहां पर बनती है जो कि ग्रीन कलर की कैंडल बने और वो कैंडल इस कैंडल के ऊपर क्लोजिंग दे थोड़ी सी भी, तब हम ये कहेंगे कि जी मार्केट का रिवर्सल स्टार्ट नहीं हुआ। देखें, यह है इंडिकेशन, और जो आगे दूसरी जो कैंडल बनेगी वो होगी कंफर्मेशन की। ये हमें एक इंडिकेशन मिल गई कि मार्केट नीचे की तरफ जा सकती है। लेकिन अब जो एक दूसरी कैंडल जो कि कल बनेगी, अगर वो कैंडल यहां से बनके यहां नीचे की तरफ आती है तो फिर आप इसको रिवर्सल की कंफर्मेशन समझ लीजिएगा, और फिर मार्केट की जो पहली सपोर्ट होगी वो बयालीस हजार चार सौ पैंसठ की होगी। यहां से जाके फिर मार्केट ऊपर जा सकती है, नहीं तो फिर आगे तो फिर बहुत ठक ठक हो सकता है। तो ये मैं कोई डराने वाली बात नहीं करता। आज मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों के स्टॉप लॉस स्टॉप लॉस जो है वो हिट हुए हैं, और मैं बहुत ही ज्यादा कोशिश करता हूं कि मखसूस और नपे तुले अल्फाज इस्तेमाल करूं, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो वीडियोस वगैरह को सुनकर फिर उसके मुताबिक वो फैसला करते हैं। तो मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से किसी का अगर फायदा नहीं हो सकता तो कम अज कम नुकसान ना हो, तो इसलिए मैं बरमला किसी चीज का इजहार नहीं करता। तो अब ये कैंडल मेरा ख्याल है कि जो मैंने समझाने की कोशिश की वो आपको समझ आ गई होगी। अब चलते हैं तो साथ में इंडिकेटर भी लगा लेते हैं। दोस्त कह रहे थे जी आपकी वीडियो थोड़ी लंबी होती है। यार देखें, बात जब होगी तो फिर वीडियो तो थोड़ी सी लंबी होगी ना। अब अगर आप ये कहें कि मैं यहाँ पर पंद्रह या बीस शेयर खोल के फिर आपसे ये मैं ये कह दूं कि जी कैंडल मैंने देख ली है, बस आप ये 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 और ये ले लें, तो फिर तो बस सिलसिला होता रहेगा ऐसे ही। बात को समझा करें, सवाल पूछा करें, हम आपसे पूछें आप हमें बताएं, आप हमसे पूछें हम आपको बताएं, तो इसी तरह ये सिलसिला चलेगा आगे। अच्छा जी, बोलिंजर बैंड क्या कह रहा है? बोलिंजर बैंड भी वही कह रहा है जो कि है, जो कि अभी हमने बात की थी कि देखिए बिल्कुल मार्केट जहां पे इस वक्त आज इसने क्लोजिंग दी है, अगर यहां से ये ऊपर की तरफ जाती है तो दैट्स अ गुड साइन, नहीं तो फिर ये होगा मार्केट का स्टॉप। बोलिंजर बैंड के भी हालात थोड़े से मखदूश लग रहे हैं। आर एस आई देख लें तो उसने भी काट दिया यहां से। तो लेकिन मैं ये बिल्कुल पैनिक नहीं फैला रहा कि आप जो है वो कल ही जो है वो बेच बूझ के तो निकल निकल जाएं। वो तो मैंने पिछले जो मैंने इस वीडियो के अंदर बात की थी, ये वाली video is a best time to take a profit, आपको अगर याद हो तो वो वक्त था निकलने का, और मैंने कुछ कहा भी था वहां पर दबे अल्फाज के अंदर, खुले अल्फाज में कुछ नहीं कहा था, और आज भी मैं खुले अल्फाज में कुछ नहीं कह रहा। आ, तो बात यह है कि आप थोड़ा हौसला करके बैठिएगा। पैनिक सेलिंग, मैं हमेशा ये कहता हूं कि पैनिक सेलिंग नहीं होनी चाहिए, पैनिक सेलिंग नहीं होनी चाहिए, नहीं करनी, इस तरह से लॉस बुक ना किया करें। तो आज के लिए इतना ही। और आखिर में जो है वो एक मैंने आपसे कहा था कि सवाल पूछा जाएगा और उस सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा, क्योंकि ये दो या तीन सवाल आपसे पूछे जाएंगे, एक आज और एक कल, और उसके बाद इन दो सवालों की बेस पर मैं एक वीडियो अपलोड करूंगा जिसका उम्मीद है कि आप सब लोगों को बहुत फायदा होगा। आ, सवाल यह है कि जी फर्ज करें कि एक आपने शेयर खरीदा है ए, वो चल जाना यार, एक मिनट जी। अब फर्ज करें कि आपने एक ए शेयर खरीदा है, वो क्या हो गया भाई, ये कभी कभी ये आ गई पेंसिल। अगर आपने एक ए शेयर खरीदा है, चलो यार ऐसे लिख लेते हैं, ठीक है, यार ये लिख क्यों नहीं रहा, वो क्या हो गया, चलें जी फिर कल ही पूछेंगे सवाल। चलें ऐसे ही सुन लें जी सवाल, ये आज हम पेंट नहीं सही काम कर रहा। अच्छा, सवाल मेरा ये है कि अगर आपने एक शेयर खरीदा हुआ है किसी ए कंपनी का और उस शेयर के बारे में अगर आपको हंड्रेड परसेंट पता लग जाए कि कल ये नौ रुपए, कल ये दस रुपए तक ऊपर जाएगा, दस रुपए तक ऊपर जाएगा, तो आप कहां पर उसको बेचना पसंद करेंगे? मैं सवाल रिपीट कर देता हूं। आपने एक कंपनी का शेयर खरीदा, उस शेयर के बारे में एक कंफर्मेशन आपको मिल जाती है कहीं से कि जी कल इसके अंदर दस रुपए का इजाफा हो जाएगा, तो आपने जवाब के अंदर कमेंट के अंदर, चैनल के अंदर कमेंट के जो हमारा सेक्शन है उसके अंदर कमेंट में ये लिखना है कि आप उस, आपने वो बेचना जरूर है कल शेयर, आपने वो शेयर जरूर बेचना है, उसके अंदर दस रुपए का इजाफा होने जा रहा है, आपको कहीं से पक्की रिपोर्ट मिल गई है, तो आप ये बताइए कमेंट के अंदर कि आप उस शेयर को कितने प्रॉफिट में बेचेंगे, पूरे दस रुपए में बेचेंगे, कम में बेचेंगे या नहीं बेचेंगे, क्या करेंगे? ये एक सवाल है, सुनने को तो बड़ा अजीब सा सवाल लगता है, लेकिन इंशाल्लाह आप इसका जवाब दें। फिर एक आपसे कल जो सवाल पूछा जाएगा, फिर उसकी बेस पर मैं एक वीडियो अपलोड करूंगा जिसका आप लोगों को बहुत फायदा होगा। तो ठीक है जी, आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज। सब्सक्राइब जरूर किया करें।